नमस्कार, जैमातादी, मैं हूँ आपके अपनी लाइफ डिजाइनर जीतू आचारे कोट केस हो जाते हैं, पुलीस के चक्कर काटने पड़ते हैं और बार-बार आपको निराशा का सामना करना पड़ता है होलाश्टक, यानि होली के पहले के आठ दिन और होली का दहन की अगनी, ये बड़े कमाल का समय होता है येकिन मनी जहाँ इतर्फ कहते हैं कि हमने कोई भी शुबता के कारिया नहीं करना है नोकरी नहीं जोइन नहीं करनी है, शादी नहीं करनी है, विवाहा, मुंडन, सहरावनी, ग्रहपरवेश, रणनेई प्रोपटी नहीं धरीदनी है लेकिन वहीं दूसरी तरफ आप कितनी सारी परेशानियों से बाहर निकलने का जो समय होता है होलिका की देहन की जो अगनी होती है ये बहुत ही अमेजिंग चमतकारी अगनी होती है जिसमें आपके हर दुख, आपकी हर परिशानिया, आपकी हर समस्या जल करके राख हो जाती है अब जिसे बात छोटी सी थी पहुँच गई कोट का जैरी तक बात छोटी सी थी लेकिन पहुँच गई पुलिस स्टेशन तक और उसके बाद भी इतने चक्करों के बाद भी रिलीफ नहीं मिल रहा है तो हूली का दहन की अगनी एक अनार की टहनी की कलम या फिर अगर अनार की टहनी की कलम आप नहीं ले पाए हैं या आप लास्ट मूमेंट में इस वीडियो को देख रहे हैं तो अनार ले आएगा उसे छिलका उतार लेना है जो छिलका होगा उसी से आपने कलम बना लेनी है यानि temporary आपने उसका use करना है यह चमतकारी result देने वाला taut का है यह बहुत ही अच्छा result देता है लेकिन आपको करने का जो सही तरीका है वो आपने इकतियार करना है क्योंकि कोई नहीं चाहता है कि unnecessarily किसी भी case में कोई उलचे अब कई बार क्या होती है कि dispute property क्यों होते हैं, घरों के अंदर एक दूसे के प्रती आपके case चल रहे होते हैं, कई बार बाहर वाले आकर के जवर्थस्ति आपके उपर case लगा देते हैं, कई बार आप पूरे genuine होते हैं तो भी case चल जाते हैं, कई बार आपकी समस्या हैं होती हैं कुछ ना कुछ fault होते हैं उसके बार भी परसंजुआ आपके ओपर हावी बहुत ज़दा हो जाते हैं कई बार आप सिर्फ नस्दिक से गुजर रहे होते हैं किसी का लड़ाई किसी का जगड़ा और ऐसे लगता है कि हम इदर पास से निकले क्यों यह तो सारी घुम फिर करके आपी के ओपर आगे तो यानि कंसर्ण यह है कि कोट के चहरियों में यह जो आना जाना होता है यह बहुत ज़्यादा की स्ट्रेंटल स्ट्रेस देता है, फिजिकली आपकी एक्जर्शन करवाता है अब कुंडलीयों में चलते हैं तो बहुत सारे भाव आपका कंसर्ण रहता है, लेकिन अगर यहां पे कंडलीयों की बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ एक कुछ उपायों की बात करेंगे कि जनली अगर आप इन सिच्वेशन को फेस करते पहले यह देखिएगा कि यह सिच्वेशन यह प्राउलम जो है कि आपके नजदीक की है आप से जुड़ी हुई है कोई पुराना मकदमा चले आ रहा है कि पुराना केस बहुत पहले से था दबा हुआ था अच्छानेक उठिय कोई एचा क्या या फिर आप कहीं ऐसे ही जा रहे थे लेकिन सारा केस तरफ हो गया यह फिर कूछ ऐसा होता किगर गर के अंदर वो भीamat Campaign केस का खारण तो होली का देहन की अगनी होलाश्टिक के दिन और होली का देहन की अगनी अगर इस समय आप यह खास रेमेडी कर लेते हैं तो कितना भी चाहे गहरा बहुत ज़्यादा गहरा केस भी होगा उसमें से भी आपको एक रास्ता निकलने का मिल जाएगा क्योंकि हमने कहाना कि यह होली का देहन की जो अगनी है यह सारे दुखों को स्वाहा करने वाली अगनी होती है 17 तारीका जो दिन है 17 मार्च 17 मार्च और खोली का देहन का समय अब यह समय के लिए तो आपको वीडियो में दूसरे देखने पड़ेगी क्योंकि उसमें महुरत की बात की है और महुरत जो होता है किसी भी चीज का बहुत इंपॉर्टेंट महुरत होता है तो महुरत के समय में नहीं आपने यह सारी रेमेडी जए विदी करनी है चले आपको सबसे पहले क्या बता है कि मैंने आपको बताया कि जातों अनार की नार लगते हैं जिस पर उस पेड़ की चुटी सी तैहनी वैसे तो मिल जाते जहां पुजास्तान की चीज़े मिलती है यहनि पूजास्तान जहां भी होते हैं उसके असपास पूजा समगरी जहां मिलती हैं जैसे मालायम होती हैं बहुत सारे यंत्र होते हैं या फिर किताबें जिसे पुस्तके होती हैं ग्यान की पुस्तके होती हैं वहां पे मिल सकती है यह आपको अनार की कलम ले आएगा अगर नहीं मिलती है अनार क कचिलका उतार करके तो आपने उसमें से एक कलम बना लेनी है एक पैन की तरह बना लेने हैं रोली यानि सिंदूर जिससे हम प्रयोग करते है खास करें कि इसक्विल्ड न रोली प्लस कलम यानि आपका पैन बं गया जो अनार के चिलके से या फिर तैनी से एक प्लेण कागस लीजिए लीज़िए कि चारों कोनों में तिकॉन यानि OF ट्रायंगल बनाने अपतने ट्रायंगल सब्ण के ड्रोईंग बना लेंगे ज़ employers concerned तो भी आपको घरनानीक हे जूरत यहां खुबसूरती नहीं देखी कि यहांपर उने फोर जो कॉर्णर्स होते हैं एक पेपर के उस पे फोर कॉर्णर्स के उपर आपने ट्राइंगल बनाने हैं और ट्राइंगल के अंदर आपने उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसके साथ आपका केस चल रहा हूँ और जो आपको परिशान कर रहा हूँ अगर आप एक परसेंट भी जैनून है यकीन मने एक परसेंट अगर एक परसेंट भी आप जैनून है तो यह कीस आप ही की फेवर में भी जाएगा और आपको छुटकारा भी मिलेगा उस व्यक्ति का चारों कोनों में आपने नाम लिख जो ट्राइंगल बने हैं के अंधर ही राइंगल भी आपने रोली से बनाना उस कलम से बनाना है जो पानी के साथ मतर्ट गढ़ी गी है वाटर जात का घंग लेका प्रियोग नहीं किजीगा और उसके बाद का अंधर एसा ट्राइंगल बनांगर आपने लिखना अगर नाम इतना बड़ा है साध में लग्या उसके साइस का दरेइए Fortune का आपने इस triangle के लिखना है थूड़ी सी पीली सर्सों आपने छारों ठैने रख देने हैं और साथ में थूड़ी थूड़ी रोले आपने चारों ट्राइंगल में रख देनी है उसके बाद आपने इसे फोल्ड कर लेना है यानि इस जो कागज है उसको बड़ा systematically फोल्ड कीजेगा फोल्ड करने का कंसान यह है ना आपकी रोली जो है वह बाहर निकलनी चाहिए और ना आपकी रोली के साथ जो पीली सरसों है वह भी भाहर नहीं दिखानी निकालनी नहीं अगर आपको किसी कारणवाश दाने नीचे गिर जाते हैं तो उन्हें उठा करके उसी कागज के इंदर ही रैप कर लीजेगा रैप करने के बाद आपने जो आपकी कलम है बीच में सेंटर म क्र feraैं जैसे मान लीजी है आपको मैं एक थोरा सारह तरीका बताथेती हो ताकि आपको कीजी हो जाए कि कैसे बनाया जाता है एक ट्राइंगर यहाँ पे और एक यहाँ पर öश्का बाद याह यहाँ तो यह चार ट्राइंगर आपको बनेंगे चार्गर आपने नाम लिख लिए औसके बाद यहां पर यहां जो सामान अपने रखां उसके बाद आपने इस तरीके से फोल्ड करना है ताकि आप फोल्ड कर सकें किए समस्थ कर लिया बहुत कर दो आपको गरें जो कि पाई आपकी चاح attent में जो जिससे आपने बनाया किया जैसे पीचों बीच शेंट्र मे एक डॉट ऐसे चुभाना है थोड़ा ईसे अधिर जाना है इसे आपने ले इनकी अगनी होगी वीडियो जरूर देखेगा वहां जाकर के आपने इस कागज को सबसे पहले अपने हाथ में लेकर के चार परिक्रमाई करनी है और उसके बाद अगनी में स्वाहा कर देना है और उस व्यक्ति का नाम लेना है कि यह हमारे जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए केस और हमें किसी तरीके की परिशानी ना दे पाए आपका case भी solve होगा आपको परेशानी भी नहीं हो आपको एक रास्ता मिलेगा बाहर निकलने का और आपकी समस्याइं भी दूर होगी आपका धन भी बचेगा आपका stress भी जो है रिलेव होगा क्योंकि इस stress के चलते हो सकता आप कई सारे काम नहीं कर रहे हो तो इस वीडियो को अपने तक नहीं रिखिएगा इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक जैसे हमने आप तक पहुंचाई आपने आगे ज़रूर लोगों तक पहुंचानी है जितने WhatsApp ग्रूप में सब तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाए और मेरी आने वाली वीडियो को आप इंतजार करें खुश रहें, स्वस्त रहें, पॉजटीव रहें पॉजटीव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ अपता के लिए नमस्कार